Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 42, तो ध्यान दीजिएगा। What length of a solid cylinder 2 centimetre in diameter must be taken to recast into a hollow cylinder of length 16 centimetre, external diameter 20 centimetre and thickness 2.5 cent sorry 2.5 mm। मतलब क्या कर रहा है कि कह रहा है कि एक लेंथ क्या होगा solid सिलेंडर का, मीन्स solid सिलेंडर ये है और इसका लेंथ कितना होगा ये पूछ दिया है। Means let suppose length L है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक जो है लेंथ एल है और इसको पूछ रहा है, कह रहा है कि इसका diameter दे दिया है 2 सेंटीमीटर, पूरा है 2 सेंटीमीटर का diameter है, ठीक है। तो पूछा है कि इसका लेंथ क्या होगा यदि हम इस solid सिलेंडर को, ये सॉलिड है मतलब ठीक है, सॉलिड से बना हुआ है, कौन सा मेटल है ये नहीं दिया, खैर ओके सॉलिड का है, लेकिन अब इसको मेल्ट कर दिया गया, अब मेल्ट करके बना दिया गया एक हॉलो सिलेंडर। तो ये जो हॉलो सिलेंडर बनाया गया, रिकास्ट किया गया, तो इसका जो लेंथ है वो दे दिया है 16 सेंटीमीटर, इसका लेंथ दे दिया है 16 सेंटीमीटर, ओके ग्रेट। तो 16 सेंटीमीटर का ये दे दिया लेंथ, ओके ग्रेट। अब दे दिया external diameter 20 centimetre, external diameter means यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो diameter दे दिया है वो दे दिया है 20 सेंटीमीटर एंड थिकनेस 2.5 mm, मतलब ये जो थिकनेस है ये ये बहुत कम दिया हुआ है और ये दिया हुआ है 2.5 mm। इसका मतलब समझ रहे हैं, मतलब 2.5 mm मतलब कि 0.25 सेंटीमीटर, 0.25 सेंटीमीटर है कि नहीं। सेंटीमीटर कन्वर्ट करेंगे तो क्या करेंगे, 10 से डिवाइड करना पड़ेगा, तो 10 से डिवाइड करेंगे तो मिलेगा 0.25 सेंटीमीटर मिल जाएगा। ओके, तो मतलब ये दे दिया है। तो बताइए क्या पूछा है, पूछा है कि इस solid सिलेंडर का लेंथ कितना होगा। चलिए सॉल्व करते हैं। तो हम पहले मान लेंगे कि solid सिलेंडर का लेंथ एल है, let length of the solid cylinder be L centimetre मान लेते हैं इसको। ओके, तो यहाँ पर हमें जो कॉन्सेप्ट यूज करना है वो ये है कि जितना भी Volume होगा इस solid सिलेंडर का उतना ही होगा जितना इस हॉलो सिलेंडर का Volume होगा, क्योंकि जितना मटेरियल इसमें है, इस solid सिलेंडर में है, उतने ही मटेरियल का तो ये हॉलो सिलेंडर बन रहा है, तो दोनों का Volume इक्वल होगा। तो हम लिख सकते हैं since volume of the solid cylinder is equal to volume of the hollow cylinder.
ओके, तो यहाँ पर क्या निकलेगा, देखिए solid cylinder का जो Volume होगा वो होगा पाई आर स्क्वायर एच होता है, तो यहाँ पर लगा देंगे पाई और आर स्क्वायर यहाँ पर है वन, तो खैर pi R square H, H means यहाँ पे एल यूज करेंगे क्योंकि एल हमने यहाँ पर लेंथ लिया है, माना है, इज इक्वल टू यहाँ Volume hollow cylinder क्या होगा, यहाँ पे होगा pi in bracket capital R square minus small R square into H, H means height sixteen centimetre दिया हुआ है, तो यहाँ पे एच यूज करते हैं। अब यहाँ पर हमें लेकिन इसका जो है एक्सटर्नल रेडियस और इंटरनल रेडियस फाइंड करना पड़ेगा, तो इसका जो कैपिटल आर होगा वो आउटर diameter में, आउटर diameter का आधा कर देंगे, मीन्स, uh, टेन सेंटीमीटर होगा, राइट। और इसका जो, uh, स्मॉल आर होगा वो कितना होगा, इंटरनल रेडियस, वो कैपिटल आर में से जब हम थिकनेस माइनस करेंगे, थिकनेस कितना है 2.5 mm है, मीन्स 0.25 सेंटीमीटर, मीन्स, uh, आर में से माइनस, माइनस करेंगे थिकनेस, तब निकलेगा आपका स्मॉल आर, मीन्स आर में से कितना, मतलब टेन में से माइनस करेंगे जीरो पॉइंट टू फाइव, तो कितना मिल जाएगा, देखिए नाइन पॉइंट सेवन फाइव मिल जाएगा, nine point seven five centimetre, right. तो यहाँ पर वो यूज करेंगे, तो यहाँ पे देखिए पाई पाई कैंसिल कर सकते हैं, यहाँ पर आसान थोड़ा हो जाएगा। और आर की वैल्यू यहाँ पर देखिए क्या है, यहाँ पर टू सेंटीमीटर diameter दिया हुआ है, तो इसका, इसका जो, अ, रेडियस हो जाएगा आर, वो हो जाएगा वन सेंटीमीटर इस solid cylinder का। तो यहाँ पर वन का स्क्वायर होगा तो वन ही रहेगा, मतलब एल फाइनल आएगा, यहाँ पर एल बराबर आ जाएगा इतना। आर स्क्वायर मीन्स यहाँ पर कैपिटल आर है टेन सेंटीमीटर, यहाँ लिख दीजिए टेन का square minus small R square means nine point seven five, nine point seven five का होल स्क्वायर, ठीक है, इंटू एच। एच मतलब कि length of this, uh, hollow cylinder, ये आपका है सिक्सटीन सेंटीमीटर, यूज कर लिए। अब यहाँ पर जो है लेंथ फाइंड करना है। अब यहाँ टेन का स्क्वायर क्या होगा, हंड्रेड होगा। खैर यहाँ पर ऐसे मत करिएगा, यहाँ पर आप ब्रेक कर लीजिएगा A square minus B square फॉर्मूले से, तो टेन, टेन माइनस इतना हो जाएगा, पहले पहले ब्रैकेट में हो जाएगा ten minus nine point seven five, दूसरे ब्रैकेट में हो जाएगा ten plus ten plus nine point seven five multiplied by sixteen, right. तो यहाँ पर लेंथ निकलेगा, यहाँ पर टेन से माइनस करेंगे नाइन पॉइंट सेवन फाइव तो मिलेगा zero point two five multiplied by यहाँ पे हो जाएगा टेन, ये हो जाएगा nineteen point seven five into ये हो जाएगा सिक्सटीन। अब यदि हम दोनों को मल्टीप्लाई, पूरा ये मल्टीप्लाई करते हैं तो मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा आपको twenty point six two centimetre and this will be the length of the solid cylinder. Okay, तो आप लिख सकते हैं यहाँ पर hence Hence the length of the solid cylinder is equal to 20.62 centimeter. Okay, this is your answer. Thank you so much for watching. Bye.